हेलो दोस्तों, तो आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को ओप्पो का flagship phone Find X seven series के बारे में बताऊंगा। आ, इस बार ना इसमें सिर्फ दो ही फ़ोन देखने के लिए मिलेगा, इस तरीके से रूमर्स चल रही है, एक X seven और एक होगा X seven ultra. और इसी के साथ साथ और एक अल्ट्रा में ही एक अलग वेरिएंट होने वाला है जिसमें सैटेलाइट कम्युनिकेशन का फीचर्स ओप्पो दे सकता है। सैटेलाइट कम्युनिकेशन जिस तरीके से आपको एप्पल में देखने के लिए मिलता है ना, और रूमर्स चल रही है कि सैमसंग का एक्स ट्वेंटी फोर अल्ट्रा जो होगा उसमें भी सैटेलाइट कम्युनिकेशन का फीचर्स दिया जाएगा, तो वो सेम फीचर्स इसमें भी देखने के लिए मिल सकता है। इस तरीके से रूमर्स चल रही है। इस फ़ोन को लोगों को यूज़ करते हुए ऑलरेडी देखा जा चुका है और गीक बेंच पर भी ये फ़ोन लिस्ट हो चुका है और थ्री सी सर्टिफिकेशन भी इस फ़ोन को मिल चुका है। हालांकि ये जो फ़ोन है ना वो फाइंड एक्स सिक्स सीरीज़ की तरह ही इंडिया में नहीं आ सकता है, लेकिन अगर आप लोगों को पता है तो जो डी एक्स मार्क करके एक वेबसाइट है जो फ़ोन का रैंकिंग क्रिएट करता है, तो ये जो ओप्पो का फाइंड एक्स सीरीज़ है ना, पिछला बार का जो सिक्स प्रो था वो नंबर वन पोजीशन था कैमरा के मामले में, और ये ओप्पो का फ्लैगशिप फ़ोन भी है और इसका जो स्पेसिफिकेशन है वो करीब करीब पूरी तरह से क्लियर हो ही चुका है। तो मैंने सोचा चलो यार इसके बारे में वीडियो बना देते हैं। ओप्पो इस फ़ोन को जनवरी के सेकेंड वीक में अनाउंस कर सकता है। तो चलो मैं आपको इस फ़ोन के बारे में सब कुछ बताता हूँ और हमेशा की तरह हम लोग इसके लुक और डिज़ाइन से शुरुआत करते हैं। तो ये जो image अभी आप लोग देख रहे हैं ये ओप्पो का फाइंड X seven series का है, जहां से आपको इसके डिज़ाइन के बारे में आइडिया लग जाता है। और जैसा कि आप इस image में लोगों को इस फ़ोन को यूज़ करते हुए देख भी सकते हैं, इस बार इसके बैक साइड में चार कैमरा का सेटअप होने वाला है, जिसमें से दो ना पेरिस्कोप लेंस होने वाला है। इसके बारे में मैं कैमरा वाले पार्ट में बताऊंगा। और इसका जो बैक होगा ना वहाँ पर आपको लेदर का बैग देखने के लिए मिलेगा। और ये फ्लैगशिप फ़ोन है तो ऑब्वियसली एल्यूमिनियम का फ्रेम भी होने वाला है। और ऑफकोर्स इसमें I R blaster, I P sixty eight का रेटिंग वगैरह तो ज़रूर देखने के लिए मिलेगा। इसके कैमरा मॉड्यूल में ज़्यादा चेंजेस नहीं है, जो पिछला बार का एक्स सिक्स सीरीज़ था ना उसी के जैसा इसका भी सेम होने वाला है। लेकिन मैं बता दूं कैमरा ना इसमें एकदम ताबड़तोड़ और ख़तरनाक वाला होने वाला है। और जैसा कि आप लोगों को भी पता है ओप्पो कैमरा के लिए ही जाना जाता है। तो डिज़ाइन इसका कुछ इस तरीके से होने वाला है और ये प्रीमियम फ़ोन है तो डिज़ाइन भी एकदम प्रीमियम ही देखने के लिए मिलेगा। अब हम लोग डिस्प्ले के बारे में बात कर लेते हैं। तो इसका जो छोटा वाला वेरिएंट है यानी कि एक्स सेवन, उसमें थोड़ा सा छोटा डिस्प्ले देखने के लिए मिलेगा सिक्स पॉइंट सेवन एट इंच का, और जो एक्स सेवन अल्ट्रा होगा उसमें सिक्स 6.82 इंच का डिस्प्ले देखने के लिए मिलेगा। लेकिन दोनों ही डिस्प्ले आपको ओएलईडी पैनल के साथ देखने के लिए मिलेंगे और 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ मिलेगा। और ये ना एल टी पी ओ डिस्प्ले होने वाला है। इसका मतलब है कि इसका रिफ्रेश रेट एक से 120 हर्ट्ज़ के बीच आपके यूजेस के हिसाब से वो चेंज करता रहेगा, जिससे आपकी बैटरी की बचत होगी। और हाँ, ये एक फ्लैगशिप फ़ोन है, इसलिए यहाँ पर Dolby Vision, H D R ten plus इन सब का सपोर्ट तो आपको डेफिनेटली देखने के लिए मिलेगा। लेकिन इसमें ना इस तरीके से रूमर्स चल रही है कि 4500 नीट्स का पीक ब्राइटनेस हो सकता है। देख सकते हो कितना खतरनाक यहाँ पर पीक ब्राइटनेस दिया है। रेडमी का जो के सेवेंटी था उसमें 4000 नीट्स का पीक ब्राइटनेस, इसमें 4500 नीट्स का पीक ब्राइटनेस। अभी सैमसंग और जो एप्पल है वो इससे पीछे है। सैमसंग 1750 के साथ आता है और एप्पल 2000 नीट्स के साथ आता है। और आपको सैमसंग और एप्पल के डिस्प्ले के बारे में पता ही है कि वो कितने अच्छे डिस्प्ले है और यहाँ पर 4500 नीट्स का पीक ब्राइटनेस दिया जा रहा है। लेकिन पीक ब्राइटनेस ही सब कुछ नहीं होता है। मैं इसके बारे में बहुत जल्द एक वीडियो लाने वाला हूँ, तो उस, उसमें मैं आपको अच्छे से समझाऊंगा इस पीक ब्राइटनेस का एक्चुअल में मतलब क्या है। आप लोग चिंता मत करना। तो इस फ़ोन के डिस्प्ले से आपको कोई भी शिकायत नहीं होने वाली है। और हाँ, ये कर्व डिस्प्ले होगा और यहाँ पर गोरिल्ला ग्लास विक्टस 2 का प्रोटेक्शन भी देखने के लिए मिलेगा और इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट भी मिलेगा। डिस्प्ले इसका काफ़ी अच्छा है। अब हम लोग इसके कैमरे के बारे में बात कर लेते हैं। और यहाँ पर ना ओ, ओ, मतलब ओप्पो ने काफ़ी खतरनाक वाला काम किया है। इसमें दो पेरिस्कोप लेंस होने वाले हैं, एक थ्री एक्स ऑप्टिकल जूम के साथ और एक सिक्स एक्स ऑप्टिकल जूम के साथ। और इसका जो कैमरा सेटअप है ना वो भी काफ़ी खतरनाक है। 50 मेगापिक्सल का मेन, फिर 50 मेगापिक्सल का एक अल्ट्रा वाइड, उसके बाद जो पेरिस्कोप लेंस है वो दोनों भी 50-50 मेगापिक्सल का ही है। और ये तीनों ही सेंसर सोनी की तरफ से आते हैं। और जो मेन सेंसर है ना वो एकदम नया और लेटेस्ट वाला सेंसर है, जो कि 1 इंच का सेंसर होने वाला है। और जितना बड़ा कैमरा सेंसर होगा उतना ही अच्छा कैमरा सेंसर भी होता है। तो फ़ोटो तो एकदम ताबड़तोड़ आने वाली है। पिछला बार भी फ़ोटो के मामले में टॉप पर था फाइंड एक्स, तो इस फ़ोन के कैमरा के बारे में सोचने वाली बात ही नहीं है। और जो लोग ओप्पो के फ़ोन यूज़ करते हैं उन लोगों को ऑलरेडी पता है कि ओप्पो का कैमरा कितना अच्छा होता है। और हाँ, 32 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा भी होगा। और ओप्पो के फ़ोन में जितने भी फीचर्स होते हैं, विशेषकर जो फाइंड एक्स सीरीज़ में, जैसे कि एकदम पोर्ट्रेट वीडियो, मतलब डी एस एल आर से जिस तरीके से ब्लर वाली वीडियो आप रिकॉर्ड करते हो ना, वो उस तरह की वीडियो आप इस फ़ोन से रिकॉर्ड कर पाओगे। काफ़ी अच्छे अच्छे फीचर्स होते हैं, हालांकि मुझे इतना नहीं पता, बट इतना पता है कि इसका फ़ोटोज़ काफ़ी अच्छे होने वाले हैं। अब बात कर लेते हैं हम लोग इसके प्रोसेसर के बारे में। तो जो गीक बेंच आया है ना, वहाँ से क्लियर हो जाता है कि इसमें ना स्नैपड्रैगन एट जेन थ्री वाला प्रोसेसर देखने के लिए मिलेगा। और आपको ये बिल्कुल भी बताने की ज़रूरत नहीं है कि स्नैपड्रैगन एट जेन थ्री एंड्रॉयड का फास्टेस्ट प्रोसेसर है, अभी यही मतलब नंबर वन है। और मीडियाटेक में डायमेंसिटी नाइन थ्री डबल जीरो वाला ना। और आप लोगों को भी पता है इसका एंटुतु स्कोर बीस लाख प्लस आता है, तो यहाँ से इसके परफॉर्मेंस के बारे में आइडिया लग जाता है। और ओबियस सी बात है L P D D R five X RAM होगा और U F S four point zero वाला स्टोरेज टाइप देखने के लिए मिलेगा। एंड्रॉयड फोर्टीन के साथ आएगा और कलर ओ एस फोर्टीन के साथ ये फ़ोन देखने के लिए मिलेगा। और एक चीज़ मैं आपको बताना भूल गया था कि जिस तरीके से ओप्पो अपनी फ़ोटोज़ को ऑप्टिमाइज़ करने के लिए, उसकी क्वालिटी को बढ़ाने के लिए अपना एक अलग चिप डाल के देता है ना, जिसको कि मारी सिलिकॉन बोलते हैं। और अगर वीवो के बारे में बात करें तो वीवो का वी थ्री अब तो आ चुका है ना, तो वो चिप भी आपको इस वाले फ़ोन में देखने के लिए मिलेगा, जो कि स्पेशली कैमरा के लिए होता है ना। इसका परफॉर्मेंस, कैमरा, डिस्प्ले और इसका डिज़ाइन भी काफ़ी अच्छा है। अब हम लोग इसके बैटरी के बारे में बात कर लेते हैं। और जो थ्री सी सर्टिफिकेशन है ना, वहाँ से इसके चार्जिंग के बारे में पूरी तरह से क्लियर मिल जाती है। इसमें हंड्रेड वाट का फास्ट चार्जिंग होगा, पचास वाट का वायरलेस चार्जिंग होगा और दस वाट का वायरलेस रिवर्स चार्जिंग को भी ये फ़ोन सपोर्ट करेगा। और जैसा कि मैंने आपको बताया, ओप्पो इस फ़ोन को जनवरी के सेकेंड वीक वीक में अनाउंस करेगा। आप चाहे तो इसको चाइना से मंगा सकते हो, लेकिन इंडिया में ये नहीं आने वाला है। और इसकी प्राइसिंग के बारे में बात करें तो ये अस्सी हज़ार के आसपास, अस्सी और नब्बे हज़ार के आसपास देखने के लिए मिलता है, जो कि एप्पल और सैमसंग से काफ़ी ज़्यादा कम है। तो उस हिसाब से प्राइस में भी काफ़ी अच्छा है। तो यही छोटी सी वीडियो थी, और अगर वीडियो अच्छा लगा आप लोगों को तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दो और वीडियो को लाइक भी कर दो। और हम लोग किसी दूसरे वाले वीडियो मिलते हैं। सभी को बाय।